सपना क्या है? नयन सेज पर सोया हुआ आंख का पानी, टूटना है उसका ज्यों जागे कच्ची नींद जवानी। गीली उम्र बनाने वालों, बिना डूबे नहाने वालों, अरे कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता। छुप छुप कर अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ लुटाने वालों, एक सपने के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता। नमस्कार साथियों, राम राम, खमा घणी, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः। मैं दिनेश आंजना एक बार फिर से आप सभी के बीच हाजिर हूं। आप सभी ने देखा होगा आज का जो अपना टॉपिक रहेगा, देखिए कहते हैं ना कि जब आप सफल हो जाओगे जिंदगी में तो हजारों लोग आपके साथ आएंगे, एक कारवां बन जाता है। लेकिन कोई ऐसा भी होना चाहिए जो आपकी असफलता में भी आपके साथ खड़ा रहे। बहुत से मेरे भाई बहनों के मैसेज प्राप्त हुए कि सर सफल लोगों के लिए तो आप हर बार आगे का आगे और उनको सफलता की सीढ़ियां बताते जा रहे हैं, डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करना, एडमिशन कैसे लेना, ये वो वैसे वैसे। लेकिन हमारा क्या कसूर था? हमने मेहनत की, परिस्थितियां कुछ हमारे अनुकूल नहीं रही, पेपर सेट नहीं हुआ, हमारे कुछ क्वेश्चंस रह गए या और भी एक्स वाई जेड। सर ये तो जरूरी नहीं ना कि जिसका नंबर नहीं है वो पढ़ा नहीं, हो सकता है वो पढ़ा था, उसे सब कुछ याद था, लेकिन कुछ दूसरा कारण भी, दूसरा फैक्टर भी रहा होगा जिसकी वजह से उसका Selection नहीं हुआ। और उसमें एक बड़ा फैक्टर ये है कि कट ऑफ का ज्यादा रहना। तो सर हम डिमोटिवेट है कुछ, बस आप एक बार हमारी बात भी कर लेना तो भी हम खुश हो जाएं। तो साथियों देखिएगा, बड़ी अच्छी सी पंक्तियां हैं, कवि नीरज की है शायद, परफेक्टली मुझे याद नहीं आ रहा है, कि सपना क्या है, नयन सेज पर सोया हुआ एक आंख का पानी है, कुछ नहीं है, हो सकता है वो पानी बह जाए। सपना टूटेगा, जैसे ही जागोगे सपना टूटने वाला है, सीधी सी बात है भाई, नींद ले रहे हैं सपना आता है, ठीक है, जागेंगे टूटेगा। अब वापस से जो आपने नींद में सपना देखा है उसको हकीकत करने के लिए आप प्रयास करते हो जागकर, या फिर रोते रहते हो कि अरे यार मेरे को तो अच्छा सा सपना आ रहा था, टूट गया, अब तो कुछ है ही नहीं मेरे पास। तो दो विकल्प आपके पास, और मुझे नहीं लगता कि कोई उस पर रोएगा, मलाल करेगा। साथियों जो हो गया सो हो गया, अब उस पर पछताने से क्या फायदा, जो होना था सो हुआ। अपन ने मेहनत की, भरपूर प्रयास किया, कई महीने कई साल तक किसी ने मेहनत भी की होगी। समझता हूं मेहनत करने के बाद जब परिणाम हमारी अपेक्षा के अनुरूप नहीं आता है तो बड़ा दुख होता है, लेकिन साथियों उस दुख को लेके बैठे रहेंगे तो आगे का भविष्य है वो अंधकार की ओर चला जाता है। उस दुख से बाहर भी निकलना होगा, उस पीड़ा से बाहर भी निकलना होगा और वापस से हमें आगे की प्लानिंग बनानी होगी।
राजस्थान के इतिहास में आपने बहुत से ऐसे युद्ध पढ़े होंगे, बहुत से किस्से पढ़े होंगे। क्या कोई व्यक्ति एक बार हार गया तो फिर वो बैठा रहा, फिर रोता रहा क्या? अरे यार मैं तो हार गया। नहीं, वो हारा, उसने फिर से उठ खड़ा हुआ कुछ दिनों के बाद, फिर से अपनी सेना बनाई, फिर से प्लानिंग बनाई, योजना बनाई, फिर से अटैक किया। चलो फिर भी हार गया तो वापस दूसरी बार भी वो बैठा नहीं, प्रयास करते रहा, कोशिश निरंतर करते रहा। हौसलों के तर्कस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखिए, हो जाए जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखिए। एक बार हार गए, दो बार हार गए, कोई नहीं, मन से नहीं हारना है। अगर आप मन से हार गए तो काम नहीं आएगा। मैदान में कोई खिलाड़ी खेल रहा है, हार गया, कोई बात नहीं, वो दोबारा से जीत सकता है, लेकिन वो मैदान में जाने से पहले मन से ही हार चुका है, या एक बार मैदान में जाने के बाद दोबारा मैदान में जाने की हिमाकत नहीं कर पा रहा है कि मैं तो हार जाऊंगा। साथियों, वो मन से हार चुका है, उसके जीतने की संभावना शून्य हो जाती है। तो जितने भी भाई बहन आप सभी ने मेहनत की थी, ऐसा नहीं है कि आपने मेहनत नहीं की, लेकिन साथियों देखिएगा, युद्ध होता है, एक हारता है, एक जीतता है। एक लाख बीस हजार बच्चे थे और सीटें मैच पच्चीस हजार है, छब्बीस हजार, छब्बीस हजार सीटों पर एक लाख बीस हजार बच्चों को कैसे एडमिशन दिया जा सकता? आप हारे नहीं है, आपका नाम उन छब्बीस हजार में नहीं आया है, हारे आप भी नहीं, आपने भी अपना अच्छा प्रदर्शन किया है। जरूरी नहीं है कि जो पहले नंबर और दूसरे नंबर और तीसरे नंबर पर आए वही अच्छा व्यक्ति है, चौथे वाला भी अच्छा हो सकता है, लेकिन हो सकता है उसको मेडल नहीं मिला, लेकिन मेहनत तो उसने भी की थी। थोड़ा सा अपने आप को सकारात्मक रखिए, पॉजिटिव रखिए। घर वाले भी कहेंगे, मैं मानता हूं कि सर चलिए हम तो पॉजिटिव हो गए, लेकिन घर वाले नहीं मान रहे हैं, वो ताने दे रहे हैं, ये वो हजारों बातें कर रहे हैं। साथियों उनको समझाइए, उनको विश्वास दिलाइए कि आप मेहनत कर रहे हैं, और सिर्फ थोता विश्वास नहीं दिलाना, मेहनत भी करनी है। साथियों, घायल शेर की दहाड़ है वो पहले से कहीं ज्यादा खतरनाक होती है। आपको इस चीज का नॉलेज मिला है कि कंपटीशन कितना हार्ड है, मेरिट कितनी ज्यादा जाने लगी है, एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाने लगे हैं, उसके अनुरूप आज से ही आप अपनी प्लानिंग को शुरू कीजिएगा। याद रखिए साथियों, आप हारे नहीं है, आपने अनुभव लिया है। अगर कोई नया बच्चा अब आके बीएसटी अगली साल जो 2024 में एग्जाम देगा कंपटीशन का, एकदम फ्रेशर आके एग्जाम देगा, उसकी शुरुआत जीरो से हो रही है, उसे अनुभव भी नहीं है। लेकिन साथियों आपकी शुरुआत अनुभव से हो रही है, जीरो से नहीं हो रही है। अब पीछे की कई चीजों से वाकिफ है, जानते हैं कि क्या होता कैसे होता है। तो यकीन मानिए एक फ्रेशर बंदा आएगा और एक आप है, आपकी सफलता के चांस 99% ज्यादा बढ़ जाते हैं। आज अगर ओबीसी के अंदर या किसी भी कैटेगरी में मान लो कि कट ऑफ से सर मेरे एक नंबर कम था या कट ऑफ से मेरे तीन नंबर कम थे और मेरा Selection नहीं हुआ, सर सिर्फ तीन नंबर, अगर तीन नंबर आ जाते तो मेरा Selection हो जाता। साथियों इसको इस रूप में सोचिए कि मेरे कट ऑफ से तीन नंबर है और मेरा Selection नहीं हुआ, मतलब मेरे से ज्यादा नंबर वाले सभी का Selection हो गया है। अब अगर मेरिट बनती है तो सबसे पहले नंबर पर मैं हूं। मतलब अपनी तैयारी को इस प्रकार कीजिए कि आने वाले एग्जाम में आप राजस्थान के टॉपर रहो। अच्छा मौका है आपके पास। अगर आप कट ऑफ से कुछ नंबर नीचे रहे हैं साथियों, आप आगे हो चुके हैं। जो आपके साथ थे उनसे जरूर आप पिछड़े हैं, लेकिन वो चले गए, अब वो आपके साथ ही नहीं रहे। अब पीछे के जो आपके साथी हैं उनसे आप कभी बहुत आगे हैं। अब अगर आप अपनी मेहनत को निरंतर रखेंगे, जारी रखेंगे, आने वाले समय में आप सबसे आगे हो सकते हैं। उसी के लिए आपको मेहनत करनी है। बाकी देखिए साथियों, जीवन बड़ा लंबा चौड़ा है। पंक्तियां क्या थी अपनी कि एक सपने के मर जाने से कभी जीवन नहीं मरा करता है। एक सपना था, एक ख्वाब था सर, टूट गया, लेकिन उससे मतलब आपको मेरी तो जिंदगी बर्बाद होगी, ये हो गया ना हो गया, ऐसा कभी नहीं हो सकता साथियों। जिंदगी की शुरुआत कहीं से भी की जा सकती है। हर दिन से जिंदगी की शुरुआत होती है। मौत का कोई पता नहीं है कब आ जाएगी। मृत्यु एकदम संसार का सत्य है कि मृत्यु होगी हर व्यक्ति की, उसका पता नहीं है कब हो सकती है, कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन जिंदगी की शुरुआत आप करते हैं, आप जिंदा है मतलब अभी तक आपने मृत्यु को हरा रखा है। आप कहीं से भी जिंदगी की शुरुआत कर सकते हैं। हर सुबह, अब शाम को यह दिन खत्म नहीं हो रहा है, ये कल से आपके लिए एक नई शुरुआत के लिए सवेरा लेके आ रहा है। उस उगने वाले सूरज को साक्षी मानकर आप बहुत कुछ बदल सकते हैं, अपनी विपरीत परिस्थितियों को अपने अनुकूल कर सकते हैं। लेकिन हाथ में साथियों आपके है कि आप मेहनत करना चाहते हैं या नहीं। तो एक बार पुनः कहूंगा कि जिनका भी Selection नहीं हुआ बिल्कुल भी निराश नहीं होना, एकदम रिलैक्स। जो होना था वो साथियों हो गया है, उस पर पछताने से कुछ नहीं होगा। वापस से उठ खड़े होइए, महाराणा प्रताप से सीखिए। मुगलों से युद्ध करते थे, एक दो छावनी जीती, फिर से वापस गायब। कुछ समय अंदर रहते जंगलों में, वापस से अपनी प्लानिंग बनाते, मजबूत आर्मी बनाते, वापस से अटैक। इस प्रकार से उन्होंने लगभग मेवाड़ के 80 परसेंट भाग को पुनः विजय कर लिया था। बस इसी प्रकार सिलेबस का थोड़ा थोड़ा भाग डेली पढ़ते जाइए। मैं जानता हूं कि अभी आपने BSTC का पूरा सिलेबस पढ़ रखा है, अब से वापस उसको पढ़ना बड़ा मुश्किल रहेगा आपके लिए। कोई बात नहीं, उसको अलग अलग टॉपिकों में बांट लीजिए।
जीके का एक टॉपिक पढ़ा, एक दिन रेस्ट करो, उसके क्वेश्चन करो, सिर्फ टेस्ट दो, बस मौज करो। धीरे धीरे करते करते आप आराम से अच्छे प्रकार से अपने सिलेबस को कवर कर सकते हैं। बाकी और भी कोई ऑप्शन है कि सर बीएसटीसी के अलावा और भी, तो साथियों राजस्थान में बहुत सारी और भी भर्तियां आएगी, बारहवीं पास भर्तियां आएगी, जिसने ग्रेजुएशन कर रखी है ग्रेजुएशन लेवल की भर्तियां आएगी, उनकी भी तैयारी की जा सकती है। बीएसटीसी एक डिप्लोमा कोर्स है, ये डिप्लोमा है, लेकिन कुछ सीधी भर्तियां भी आती है, जैसे एलडीसी की भर्ती हो गई, राजस्थान पुलिस की भर्ती हो गई, उनसे सीधी आप नौकरी लग सकते हैं। तो डिप्लोमे से तो साथियों रोजगार कहीं आगे है, उसकी भी आप तैयारी कर सकते हैं। खुद को निराश नहीं होने देना है, एक अच्छी प्लानिंग के साथ फिर से तैयार हो जाइए। फिर भी कुछ बच्चे ऐसे हैं कि नहीं सर मेरी तो यूं जिंदगी खत्म है, मुझे तो ना अगली बार बीएसटीसी देना और ना किसी दूसरी भर्ती परीक्षा की तैयारी करनी, इस बार में बीएसटीसी में Selection लेना है। तो साथियों उनके लिए अदर स्टेट का ऑप्शन होता है, अन्य राज्य से भी आप बीएसटीसी कर सकते हैं। इस पे काफी सवाल रहते हैं कि सर इसका प्रोसेस क्या, कैसे करते हैं। प्रोसेस साथियों हरियाणा से कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग एमपी से करते हैं, तो इनकी आपको ऑनलाइन वगैरह सर्च करना पड़ेगा। और ऑनलाइन सर्च करके कभी एडमिशन मत लेना, वहाँ जाना पड़ता है, जाने के बाद यूनिवर्सिटी या कॉलेज देख करके उसके बाद निर्णय लेना पड़ता है। तो ये थोड़ा जटिल मामला है, इसमें फ्रॉड होने की संभावना ज़्यादा रहती है, इसलिए हम इसके बारे में बात नहीं करते हैं। हो सकता है हम भलाई के लिए किसी को बताएं कि आप वहाँ से कर लो, हो सके वो फ्रॉड निकले, फिर ज़िंदगी में ये दुख कभी भूल नहीं पाएंगे कि हमारी वजह से किसी बच्चे के साथ धोखा हुआ। तो इसलिए हम इसके बारे में इतनी बात नहीं करते हैं। बाकी ये आप जरूर पूछते हैं कि अन्य राज्य से अगर बीएसटीसी करके आऊं तो राजस्थान में मान्यता है या नहीं है, तो राजस्थान में बिल्कुल फुल मान्यता है। सर क्या मान्यता रद्द तो नहीं होगी? बिल्कुल कोई मान्यता रद्द नहीं होगी। मान्यता रद्द होगी उससे पहले नोटिफिकेशन निकाला जाएगा कि अब तक आपने बाहरी राज्यों से बीएसटीसी की है, कोई दिक्कत नहीं, मान्य है। आज के बाद अगर की तो मान्य नहीं है, तो आपके कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप अच्छे प्रकार से कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक छोटा सा सेशन था आप सभी की मांग पर। निराश नहीं होना, हताश नहीं होना साथियों, मेहनत करते रहिए। जिंदगी में बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, बहुत सारे मौके आएंगे, और मैं तो कहता हूं कि हर समय को मौका बनाओ और उसका अच्छे से इस्तेमाल करो। मौके का इंतजार नहीं करना है, जो समय चल रहा है उसको मौका बनाओ। कहते हैं ना कि सर मनोविज्ञान के अनुसार पढ़ने का सबसे अच्छा समय कौन सा है? ये बस अभी से पढ़ाई स्टार्ट करो, यही सबसे अच्छा समय। जब भी आपको ऐसा लगे कि मैं पता करता हूं यार पढ़ने का अच्छा समय कौन सा, कब से पढ़ाई करनी चाहिए, बस सर्च करना नहीं, उसका मन में ही सवाल में यही, बस अभी से, अभी से पढ़ाई करनी चाहिए, यही सबसे अच्छा समय। उम्मीद है आप सभी इस बात पे अमल करेंगे और अपने आप को मोटिवेट रखेंगे और अच्छे प्रकार से तैयारी करेंगे। और मुझे पूरा विश्वास है कि अब की बार इस सेना के नेतृत्व के अंदर सबसे आगे आप खड़े होंगे अच्छी रैंक के साथ, यही मैं उम्मीद करता हूं और ईश्वर से दुआ करता हूं कि आपको इस कार्य में भी सफल करे। तो चलिए फिलहाल तो चलते हैं, मिलेंगे अगली क्लास में। धन्यवाद साथियों।